Hello friends, मैं हूं विनी और आप देख रहे हैं TheHopeStory. और grooming वीडियो सीरीज़ का ये है पहला वीडियो जो कि बात करेगा confidence के ऊपर। और मुझे ऐसा लगता है कि जब भी आप grooming की बात करते हैं या अपनी Personality डेवलपमेंट की बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है आपका confidence. और ये एक ऐसी चीज़ है जो हर एक इंसान लेकर नहीं पैदा होता। हमें confidence को कितनी बार डेवलप करना पड़ता है। ये एक ऐसी स्किल है जिसके ऊपर अगर हम काम करें तो कॉन्फिडेंट दिखना और कॉन्फिडेंट होना हम समझ पाएंगे कि ये दो अलग-अलग बातें हैं। कुछ लोग अंदर से कॉन्फिडेंट फील करते हैं कुछ काम करने के बाद, और कुछ लोग कॉन्फिडेंट हो या नहीं लेकिन वो हमेशा कॉन्फिडेंट दिखते हैं। और जिस दिन हम क्लियरली ये समझ जाते हैं कि ये दो अलग चीज़ें हैं, उस दिन हमारे लिए आसान हो जाती है अपनी confidence की जर्नी। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसे पांच तरीके जिन्हें अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करेंगे तो कॉन्फिडेंट होना और कॉन्फिडेंट दिखना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो चलिए सीधा चलते हैं आपके confidence की जर्नी में आगे। वीडियो की शुरुआत सबसे पहले मैं अपने आप से करना चाहूँगी, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में बहुत टाइम तक कॉन्फिडेंट नहीं फील किया और आज भी जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ उस वक्त भी कितनी बार ऐसा होता है कि मैं सेल्फ डाउट में चली जाती हूँ और बहुत ही ज़्यादा लेस कॉन्फिडेंट फील करती हूँ। तो सबसे पहले आपको इस बात को एक्सेप्ट करना है कि अगर आप नहीं फील कर रहे हो किसी दिन बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट तो वो बहुत ज़्यादा नेचुरल है। बड़े-बड़े लोगों के साथ जिन्हें हम सक्सेसफुल मानते हैं ऐसा होता है। और जिस दिन हम इस बात को नॉर्मलाइज कर देंगे कि ये एक नॉर्मल बात है, उस दिन हमारे लिए confidence की जर्नी जो है काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगी। कॉन्फिडेंट दिखने के लिए आपको confidence को प्रैक्टिस करना पड़ता है। आप फेक confidence को भी प्रैक्टिस कर सकते हैं और इसमें कोई भी बुराई नहीं है। इस वीडियो के अंदर जितनी भी बातें मैं आपको बताने वाली हूँ वो काफ़ी रिसर्च बेस्ड हैं, तो अगर आप कुछ आर्टिकल्स पढ़ना चाहते हैं या कुछ रिसर्चेस पढ़ना चाहते हैं confidence से रिलेटेड तो उनको भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप बिल्कुल वहाँ से उन्हें पढ़ सकते हैं और डिटेल में समझ सकते हैं कि ये confidence जो है किस चिड़िया का नाम है। और क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए तो मैंने यहाँ पर पांच ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को कवर किया है जो आपकी सीरियसली मदद कर सकते हैं, क्योंकि जो लोग कॉन्फिडेंट दिखते हैं उन्हें लोग ज़्यादा नोटिस करते हैं और ये आपकी Personality की ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा काम आता है। confidence एक स्किल सेट है, जैसे कि खाना बनाना, पेंटिंग करना या संगीत सीखना, और ये आप किसी भी उम्र में कर सकते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि आप लेट हो चुके हैं अपने confidence की जर्नी में तो आप गलत सोच रहे हैं।
सबसे पहले बात करेंगे आपके पोस्चर की, यानी कि आप किस तरीके से दुनिया को बाहरी रूप से नज़र आते हैं, वो डिपेंड करता है आपके पोस्चर के ऊपर। और आपने अपनी ज़िंदगी में ज़रूर कहीं ना कहीं ये महसूस किया होगा कि जब भी हम थोड़ा सा डर जाते हैं, घबरा जाते हैं या लेस कॉन्फिडेंट फील करते हैं, तो जो हमारे शोल्डर्स हैं या जो हमारी पूरी बॉडी है वो श्रिंक करती है। हम अपने आप को छोटा फील करने लगते हैं, लाइक श्रिंक होने लगते हैं और ये बहुत ही नेचुरल है। हमारी बॉडी ऐसे ही रिएक्ट करती है जब भी हम लेस कॉन्फिडेंट फील करते हैं या हम किसी चीज़ से डर या घबरा जाते हैं। तो सबसे पहली बात जो आपको समझनी है कि आपका पोस्चर करेक्ट होना और स्ट्रॉन्ग होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और पोस्चर में सबसे ज़्यादा मैटर करेगी आपकी स्पाइन, यानी कि आपकी रीढ़ की हड्डी। तो कोशिश कीजिए कि जो आपके कंधे हों उन्हें आप रोल बैक करके रखें, आपकी स्पाइन जो हो सीधी रहे जब भी आप कहीं निकलें, जब भी आप किसी से इंटरैक्ट करना शुरू करें। पोस्चर सही होने का एक और बहुत बड़ा फ़ायदा है जो हम सबको होता है, हम काफ़ी लंबे लगते हैं जब हमारा पोस्चर करेक्ट होता है। और रिसर्चेज ये भी शो करती हैं कि जो लोग वर्कआउट करते हैं, किसी भी किस्म का वर्कआउट या एक्सरसाइज, चाहे वो योगा हो, डांस हो, जिम जाना हो, वॉक करना हो, एनी फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज, तो उनका जो पोस्चर होता है काफ़ी बेटर होता है। और मैं पूरी उम्मीद कर रही हूँ कि इस वीडियो को देखते देखते भी आपने अपने पोस्चर को करेक्ट कर लिया है। तो ये पहला कदम है जो आपने लिया है अपनी confidence की जर्नी में। रिसर्चेज ये बताती हैं कि जब हम स्माइल करते हैं या हम हंसते हैं तो हमारा जो मूड है वो अपलिफ्ट होता है और किसी भी किस्म की खुशी डेफिनेटली ऐड करती है हमारे confidence में। हम अच्छा फील करने लगते हैं, कॉन्फिडेंट फील करने लगते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आप कुछ ऐसे लोगों के साथ हैं जहां आपको हंसी नहीं आ रही, स्माइल नहीं आ रही, लेकिन आप वहां पर कॉन्फिडेंट फील करें। लेकिन आपको यहाँ पर फिर भी स्माइल करना है, क्योंकि एक हल्की सी स्माइल शो करती है कि आप अपने आप में पूरे हैं, कॉन्फिडेंट हैं। और अपने आप को स्माइल रिमाइंडर्स देना बिल्कुल ज़रूरी होता है, खासकर तब जब हम बहुत ज़्यादा घर में बिजी रहते हैं या काम पर बिजी रहते हैं। तो आप अपने फ़ोन में स्माइल रिमाइंडर्स भी लगा सकते हैं, जिससे वो आपको याद कराते रहें कि अगर आप स्माइल करेंगे और स्माइल करके दूसरों से बात करेंगे तो आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट नज़र आएंगे। और कभी क्या आपने अपने छोटे भाई बहन का या अपने बच्चों का टेस्ट लिया है? जब हम उनसे कोई भी लेसन सुनते हैं और वो थोड़ा सा घबरा जाते हैं तो वो जल्दी जल्दी हमको वो लेसन जो है सुना देते हैं, क्वेश्चंस का आंसर दे देते हैं। इससे पता ये चलता है कि जब भी हम किसी सिचुएशन से बाहर निकलना चाहते हैं जल्दी से, तो हम जल्दी जल्दी बोलते हैं। और यहाँ पर आपको ये समझना है कि अगर आप कॉन्फिडेंट हैं या दिखाना चाहते हैं कि आप कॉन्फिडेंट हैं, तो आपको स्लोली बोलना है और क्लियरली बोलना है। और स्लोली से मेरा मतलब यहाँ वॉल्यूम से नहीं है कि आपको धीरे बोलना है, मेरा मतलब ये है कि जो आपके वर्ड्स हैं वो क्लियरली सुनाई देने चाहिए सामने वाले को। इससे आप बहुत ज़्यादा सॉर्टेड नज़र आते हैं, मैच्योर नज़र आते हैं और रिलैक्स्ड नज़र आते हैं, और ये सब चीज़ें एड अप करती हैं आपके कॉन्फिडेंट दिखने में। तो अगर आप उनमें से हैं जो बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी बोलकर निकल जाते हैं तो इस चीज़ के ऊपर काम कीजिए, धीरे बोलना शुरू कीजिए, आपकी बात सामने वाले को क्लियरली समझ में आनी चाहिए। और ये कभी भी एक दिन में नहीं होता है। अगर आपको जल्दी जल्दी बोलने की आदत है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, कितनी बार घर में अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर कोई ना हो तो बिल्कुल अपने शीशे को बनाइए अपना बेस्ट फ्रेंड और बातें कीजिए clearly and slowly. Walk in confidence, और ये एक ऐसी चीज़ है जो काफ़ी ज़्यादा मुझे डिफ़िकल्ट लगती है, क्योंकि आप चलते कैसे हैं ये काफ़ी कुछ बताता है आपके अपने बारे में। जब आप बहुत ज़्यादा स्लो चलते हैं या कंधों को झुका कर चलते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आप एक कॉन्फिडेंट इम्प्रेशन तो क्रिएट नहीं कर सकते और ना ही जल्दी चलकर आप ये कर सकते हैं। बात यह है कि जो आपकी चाल है, यानी कि आपकी जो वॉक है वो स्ट्रेट होनी चाहिए, आपके कंधे पीछे होने चाहिए और आपको अपनी नज़रों को सीधे रख के चलना है। ये भी आपके confidence को इम्प्रूव भी करता है, बढ़ाता भी है और ये दिखाता भी है कि आप कॉन्फिडेंट हैं। और ज़्यादातर मैंने ये देखा है कि हम बड़े होने के बाद ये लेक्चर अपने बच्चों को या अपने छोटे भाई बहन को तो ज़रूर देते हैं कि सीधा चलो, सीधा देखो, लेकिन खुद इसको फॉलो नहीं करते हैं। तो आपको ज़रूर ध्यान देना है अपनी वॉक के ऊपर, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कॉन्फिडेंटली वॉक करें। और बात जब भी बॉडी लैंग्वेज की होती है तो सबसे ज़्यादा जो एक चीज़ हम कम्युनिकेशन में इग्नोर कर देते हैं और जो लोग कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं उनके साथ ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आती है, वो है आई कांटेक्ट। वो आई कांटेक्ट को अवॉइड करते हैं। आपको खुद में ये प्रैक्टिस करनी होगी कि जब भी आप किसी से बात करें आप एक आई कांटेक्ट बनाएं। नज़र मिला के बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपकी उस बात के लिए भी जो आप कह रहे हैं और आपके confidence के लिए भी। तो अगर आप सामने वाले से नज़र नहीं मिलाएंगे तो confidence इंप्रूव होना मुश्किल है और ऐसा करने के लिए आपको इसको प्रैक्टिस करना होगा। जब भी आप किसी से बात करें तो कोशिश कीजिए कि आप ज़रूर कुछ सेकंड्स के लिए उनके साथ नज़र मिलाएं और ये सामने वाले के बारे में भी आपको बताएगा अगर वो आपसे नज़र मिला के बात करते हैं कि कितना confidence उनके अंदर है, उनकी Personality के अंदर है। तो आप सामने वाले को भी समझ सकते हैं उसके आई कांटेक्ट को देखकर।
और अपने confidence की जर्नी में चलते हुए हमें हमेशा एक बात याद रखनी चाहिए that nobody is perfect. हम सब में कुछ फ्लॉजेज हैं और हम सब कोशिश कर रहे हैं उनके ऊपर काम करने की। और confidence एक ऐसी एक्सेसरी है जिसको हमेशा हमें पहन कर ही घर से बाहर निकलना चाहिए। एंड आई होप कि मेरा ये वीडियो मदद करेगा आपके confidence की जर्नी में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और ऐसे और कौन से वीडियोस हैं जो आप देखना चाहते हैं इस grooming सीरीज़ में, वो भी मेरे लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ स्टाइलिंग इंस्पिरेशन के लिए आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं instagram पर, मेरा हैंडल है TheHopestory ऑफिशियल, और मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep going and keep growing.